हेलो गाईज असलाम लेकूम वेलकम बैक टो लाइब इस दफ तो आज की चो रेसिपी है वह आलू मतर की तहरी की रेसिपी तो जल्दी से शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम वातीली में तेल अट करेंगे और जब तेल गरम हो जाए तो इसमें डालेंगे जीरा गरम जीरा हो आज प्यास हमारी गुल्ल लड ब्राउन हो गई है और अब हम इसमें एट करेंगे लसन अदर का पेस्ट और इसको मच्छे से मिला लेंगे तो पूद्धान पड़ेंगे तो एक जमल डालेंगे दन्या पॉडर एक जमल लाल मिर्स पॉडर और आधर जमल से भी खम हल्दी पॉडर डालेंगे और इसमें डालेंगे एक जमल के करीब नमक और अब दो तमाटर बारी कटि हुए और इसको हम ढख करके दो मिनट के लिए पकाएंगे थोड़ा सा पानी अट करेंगे ताकि मसाला हमारे जले नहीं और यह देखिए मसाला अभी अच्छे से नहीं पका है और हम इसमें एड़ करेंगे आदा चमच किरम मसाला पाॉडर और इसको हम फिर से ढख कर रख देंगे ताकि मसाला चैसे बुण जाएं और यह मसाला चैसे बुण जाएं और अब हम इसमें एड़ करेंगे आलू और मतर तीन सचार आलू लिया था मतन मैंने और एक बॉक करीब मतर लिए और इसको अधकर के दो सितीर नट के लिए पका लेंगे और इसको चला लेंगे और अब चावल एक करेंगे अधा करीब लिया था जो कि यह जाएं ईसके करीब चावल है, और उसी गिलास नाप कर हम पानी अट करेंगे तो पानी हमारी साभी तीन ग्लास है, और इसको हम रख देंगे पकने के लिए और इसमे ये खौल आगई ये इसमे नमक और एट कर देंगे थोड़ा नमक अमने मसालों में भी आट गया था, और इसको जिटने के लिए रख देंगे और यह देखिए तेहरी यालू मटर की बन के तयार हो गई है तो इसमें हम हरा दनिया डाल के चटनी के साथ सर्व करेंगे तो कैसे लगी मेरी ये रेसिपी मुझे ज़रूर बता है मुरे चानल को लाइक करें शेयर करें सबस्क्राइब करें और अपना ख्यार लगए अला हाफिज